Hello everyone, welcome back to Theta Gainers again. और आज हम डे थ्री के बारे में देखने वाले हैं कि आज हमने डे थ्री में कौन-कौन सी ट्रेड ली, किस टाइम पे ली, क्यों ली, क्या चार्ट पैटर्न था, कहाँ पे प्रॉफिट गया, कहाँ पे प्रॉफिट मिला, ये सब कुछ हम देखने वाले हैं। तो आज हमने डे थ्री में लगभग हमने कमाए हैं लगभग ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। वैसे ये प्रॉफिट पहले चालीस हज़ार के आसपास था, बट लास्ट में जो बैंक निफ्टी का मूव हुआ उसमें ऑलमोस्ट हमारे दस हज़ार के आसपास निकल गया वो बेसिकली, ठीक है। बट फिर भी जो मिलता है वो ठीक है, जाना नहीं चाहिए। तो सब लोग लास्ट तक वीडियो को देखेंगे, ओके। और जो लोग अभी नए हों, पहली बार theta gainers के channel को देख रहे हैं, तो आप theta gainers को सब्सक्राइब कर सकते हो यूट्यूब पे, एंड टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो करो। टेलीग्राम पे आप theta gainers सर्च करो, आपको लगभग नब्बे हज़ार मेंबर्स मिलेंगे। वो अपना ही channel है, बाकी सारे फेक है, ओके। बाकी कोई दूसरा channel नहीं है। मैं यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। हाँ, बस एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ सबको कि कई लोग मुझे ये मैसेज कर रहे हैं कि सर आपने एक एक्स्ट्रा ट्रेड ले ली है इसमें, आपने दो एक्स्ट्रा ट्रेड इसमें ले ली हैं और ये हुआ वो हुआ। पहली चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपको सच में लगता है कि मैं Intraday में जितनी फास्ट फास्ट ट्रेड कर रहा हूँ, जितनी फास्ट फास्ट मैंने अपने थॉट प्रोसेस से वो ट्रेड ली है, आप लग रहा है आप उसको कॉपी कर सकते हो। नहीं, ये सबसे गलत मेंटालिटी यहीं पे हो जाएगी कि आप सोच रहे होगे कि मैं जो टाइप करूंगा आप वो ट्रेड लेके जाके कॉपी कर लोगे और आप कुछ कमा लोगे। ऐसे ट्रेडिंग नहीं चलती है। मैं अगर ये चीज़ यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ डे वन, डे टू, डे थ्री, मेरा मतलब है कि आप लगातार साठ दिन देखो कि साठ के साठ दिन लगातार कितनी ट्रेडिंग की जा सकती है, क्यों की जा सकती है, चार्ट पैटर्न क्या है। तो मैं जो चार्ट पैटर्न्स फॉलो करके जिस बेसिस पे वो ट्रेड ले रहा हूँ ना, उस बेसिस को समझने का ट्राई करो, तब जाके आप अपने भरोसे बैठोगे। वरना अगर आपको लग रहा है ना कि आप मेरे भरोसे, मेरे टाइप किए हुए, मैंने बोला कि थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड का कॉल बेच दो, आपने बेच दिया, उसके बाद मार्केट फटाक से मूव की, उतने में मैं पहले अपना ट्रेड बचाऊंगा कि वहाँ पे टेलीग्राम पे टाइप करूंगा। आप समझ रहे हो ना। और ये मैंने किया भी, तो इसमें एट द एंड आपका कोई फायदा नहीं है। क्या होगा, आप दस दिन कमा लोगे, बीस दिन कमा लोगे, एक दिन मान लो मैं नहीं हूँ, उसी दिन आपको वो सूझा कि आज तो बहुत कमाना है, उसी दिन आपने सारा गवा दिया, तो सेंस नहीं है उस चीज़ का। आप बेसिकली फोकस करो यहाँ पे किस चीज़ पे कि मैं क्या बताना चाहता हूँ, क्या क्या मीनिंग है इन चीज़ों का, क्या कैंडल्स, क्या प्राइस एक्शन, क्या चल रहा है, उसको समझने का ट्राई करो, ठीक है। बिल्कुल ट्रेड्स को कॉपी करने का ट्राई मत करो। कॉपी करोगे बिल्कुल एक एक ट्रेड एक एक चीज़ को तो नहीं चल पाएगा। Intraday में तो बिल्कुल नहीं चल सकता। पोजिशनल एक बार को हो भी सकता है कि एट्टी परसेंट आप कर लो पोजिशनल, बट Intraday में कॉपी पेस्ट नहीं चल सकता। वो भी ऑप्शन सेलिंग बिल्कुल भी नहीं। हमेशा अपनी प्रैक्टिस पे करो, आप मेथड को फॉलो करो मेरे, बट दिमाग आपका होना चाहिए क्लीन, तब जाकर तो आप ट्रेडर बनोगे ना, वरना तो आप कॉपी कैट बन रहे हो ना यहाँ पे, ओके। तो चलो आज हम पहले स्टार्ट करते हैं कि आज हमने बेसिकली कितना क्या उखाड़ा है।
तो ये रहा अपना स्मॉल अकाउंट। स्मॉल अकाउंट में आप देखोगे, ये देखो, ये आखिरी में हमारे ये तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट चल रहा था, ठीक है। और उसके बाद मैंने सोचा कि चलो अपन इसको छोड़ देते हैं, मार्केट ऊपर ही तो जा रहा है, क्या ही होगा। इसके चक्कर में मैंने इसको यहाँ पे छोड़ा थर्टी फोर एट हंड्रेड को, और एट द एंड क्या हुआ, एट द एंड आप पाँच मिनट में देखोगे तो इस मूव पे ये मेरा प्रॉफिट खा गया। ये देखो, ये मूव दिख रहा है आपको, बार बार वो ऊपर को जा रहा था, बार बार। तो मुझे लग रहा था कि ऑलमोस्ट ब्रेकआउट लेवल पे आ ही गया है, ब्रेकआउट लेवल पे आ ही गया है, तो मैं उसको टच नहीं कर रहा था। बट एट द एंड ये जो मूव आया, ये ऑलमोस्ट लगभग दो सौ, दो सौ, ढाई सौ पॉइंट का मूव था ये, ये पूरा का पूरा प्रॉफिट यहाँ पे खा गया, ठीक है। अब चलो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप एक चीज़ देखो यहाँ पे नोटिस, सुबह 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 आपको पता होगा कि हमने लास्ट डे क्या किया था। लास्ट डे हम थर्टी फोर टू हंड्रेड के पी को होल्ड करके गए थे, करेक्ट। होल्ड करके गए, मार्केट कैसा खुला, मार्केट गैप अप खुला और धीरे धीरे नीचे आ रहा था। तो हमारा जो प्राइस था सौ रुपये के आसपास का, नाइन्टी टू रुपीज़ का, वो ऑलमोस्ट पचास पे ओपन हुआ, ठीक है। तो हमारा जो एनालिसिस था वो सक्सेसफुल था, करेक्ट। हमने यही सोचा था कि मार्केट गैप अप होने वाला, हुआ वो गैप अप, मार्केट की कोई गलती नहीं थी इसमें। तो मार्केट गैप अप हुआ, मैंने फटाक से ओपनिंग में ही ये देखो थर्टी फोर टू हंड्रेड, ये रहे पंद्रह हज़ार रुपये, दिख रहा है आपको। मैंने यहाँ पे टेलीग्राम पे डायरेक्ट बोला था नौ अठारह पे ही कि मैंने fourteen thirty five two hundred पंद्रह हज़ार प्रॉफिट बुक कर लिया है और पैंतीस हज़ार का पीस सोल्ड कर दिया है। तो यहाँ देखेंगे हम तो ये पंद्रह हज़ार का बुक किया और ये रहा पैंतीस हज़ार का पीस सेल, ठीक है, उसी टाइम पे ही। बट जब मैंने ये सेल किया, मार्केट ने क्या किया, मार्केट वहीं से नीचे आने लगी, तो मुझे फिर थोड़ा सा रेस्ट लेना पड़ा, आराम लेना पड़ा इस जगह पे। मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया। बट अगर आप देखो, ये कल का एनालिसिस है अपना, ये देखो मैंने एक ऐसी लाइन खींची थी, ये दिख रहा है, ये ये इसका मीनिंग क्या है कि मैं एक रीटेस्ट एक्सपेक्ट कर रहा था कि रीटेस्ट होगा और उसी बेसिस पे हम ट्रेड करेंगे। तो मैं सारी लाइनें मिटा देता हूँ एंड सी व्हाट हैपेंड। ये जो बेस एरिया था मार्केट का, ये यहाँ बेस एक घंटे में आपको दिख जाएगा, एक घंटे का चार्ट लगाता हूँ मैं, ये देखो एक घंटे के एरिया में आपको दिखेगा ये यहाँ, ठीक है। अब इसको एक घंटे से पंद्रह मिनट पे लेके जाओ, आपको दिखेगा यहाँ से मार्केट ने क्या बिहेवियर दिखाया है। ये रहा देखो, मैंने कल भी आपको समझाया था, एक दो ब्रेकआउट डाउन, फिर यहाँ से पलटा, फिर यहाँ पे बहुत देर तक टाइम पास, देन ऊपर, करेक्ट। और आज ये यही वाला ऊपर उसने क्या किया, नीचे तक टेस्ट कर लिया और फिर ऊपर जा रहा था यहाँ। तो आप देखोगे कि सेम इस एरिया पे ये जो प्रॉफिट हमें हुआ है ना, ये इस एरिया की वजह से हुआ है। जैसे ही रिटेस्ट हुआ मैंने उसी टाइम पे पी बेचा। तो लेट्स सी कब बेचा है, मेन जो प्रॉफिट हुआ मैं बताता हूँ आपको, ये ग्यारह हज़ार देखो, चौंतीस पाँच सौ का पी, ठीक है, चौंतीस पाँच सौ का पी मैंने एक सौ अठारह के आसपास बेचा था और बहत्तर पे स्क्वायर ऑफ किया दस लॉट। तो देखते हैं कब मैंने बेचा ये। तो ऑर्डर एंड ट्रेड्स में गए, कंप्लीटेड। आज मैंने बहुत कम ट्रेड्स ली थी, कोई ज़्यादा ट्रेड्स नहीं है। चौंतीस पाँच सौ का पी, चौंतीस पाँच सौ सेवेंटी थ्री हो रखा है, चौंतीस पाँच सौ, चौंतीस पाँच सौ, हाँ ये रहा चौंतीस पाँच सौ टेन ट्वेंटी एट, यहाँ पे आते हैं, ये देखो। अब आपको लगेगा कि बातें दे रहा है, बट ये देखो करेक्ट एकदम लो पे पकड़ा मैंने उसको। पाँच मिनट की कैंडल में आप जाओगे तो ये रहा देखो टेन ट्वेंटी एट, मतलब जो आज की लो कैंडल थी, बिल्कुल लो कैंडल, मैंने उस पे क्या बेचा है, मैंने उस पे यहाँ पे क्या बेचा, ये देखो टेन ट्वेंटी एट पे मैंने थर्टी फोर फाइव हंड्रेड का पी सेल मारा, और कितने रुपए पे सेल मारा यहाँ पे दिख जाएगा वन हंड्रेड एंड सिक्सटीन पे, और मैंने बहत्तर रुपए पे आके क्लोज कर दिया। अब ये क्लोज कहाँ पे किया ये भी यहाँ पे देख लेते हैं, चौंतीस पाँच सौ ये रहा, बारह सोलह पे मैंने क्लोज कर दिया, बारह सोलह, बारह सोलह पे ऐसा क्या हुआ था, ये यहाँ पे, मतलब मैंने यहाँ पे ट्रेड ली थी इस जगह पे, और मैंने बारह सोलह यहाँ पे ट्रेड को क्लोज कर दिया था। तो अब बताओ, मैंने यहाँ पे ट्रेड ली और यहाँ पे क्लोज कर दी, क्या इससे कोई खास ऊपर मार्केट गया है? कभी भी नहीं गया। इससे कोई खास ऊपर मार्केट कभी भी नहीं गया इस लेवल से। और मैंने ऑलमोस्ट यहीं पे इसकी सारी ट्रेड्स क्लोज कर दी, मैंने और कोई क्लोज नहीं लिया है। ये देखो ट्वेल्व थर्टी नाइन, एक आठ, ये तो आखिरी ट्रेड थी, और ये ट्वेल्व सिक्सटीन, मतलब मैंने एक्चुअली बारह बजे के बाद इस अकाउंट में कोई ट्रेड ली नहीं है, करेक्ट। तो इसका प्रॉफिट इंटैक्ट है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई इस प्रॉफिट से, करेक्ट। इस प्रॉफिट से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। इसने आखिरी में मेरे से थोड़े पैसे ले लिए, ये रहे, ये पैंतीस हज़ार का पी मैंने आखिरी में सेल किया था और इसमें भी वो थोड़ा सा फटाक से ले गया, ओके। ये रहा, बस दैट्स इट. उसके अलावा कुछ भी ये मेरे से नहीं ले पाया। बट यहाँ क्या हुआ, यहाँ पे मैंने एक आखिरी में ट्रेड ले रखी थी, कहाँ गई सेल, चौंतीस आठ सौ का पी, ये रहा चौंतीस आठ सौ का पी मैंने लगभग बारह पचास के आसपास बेचा था। अब बारह पचास पे क्यों बेचा था चौंतीस आठ सौ का पी, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। बारह पचास, बारह पचास, ये रहा, ये वो एरिया है, ये वाली कैंडल। अब देखो ये कैंडल अभी आपको रेड दिख रही है, बट क्या ये उस टाइम पे रेड थी? नहीं।
मैं अगर आपको इन दिखाऊं चीज़ों को तो ये देखो, बेसिकली जब चार्ट पूरा नहीं होता ना आपके पास मार्केट चल रही होती है, ये देखो आपके पास अगर इतनी मार्केट का चार्ट है तो देखो कैसा हुआ मार्केट। मार्केट पहले नीचे को आया, पूरा सपोर्ट लिया, ऊपर गया, फिर यहाँ पे आया, फिर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर को ब्रेक किया, फिर नीचे, और यहाँ पे देखो बड़ी कैंडल से ब्रेकआउट। तो ऐसी सिचुएशन में कहाँ पे, ये देखो बड़ी कैंडल से ब्रेकआउट, यहाँ पे मैं क्या करूँगा, हाँ बताओ ना। और उसके बाद तीन कैंडल सस्टेन भी किया और अगली कैंडल फिर से ग्रीन बना रहा है यहाँ पे। तो मैंने अगर इस कैंडल पे क्या करूँगा मैं, बेसिक आंसर तो आप क्या करोगे, पुट बेचूंगा मैं यहाँ पे। मुझे साफ साफ दिख रहा है कि मार्केट ऊपर को जा रहा है, बार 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 ड्रैग कर रहा है ऊपर को, तो मैंने पुट बेच दिया। बट हुआ क्या, मार्केट उसके बाद सीधे यहाँ पे नीचे आ गया। अब देखो प्रॉब्लम ये आई कि मार्केट नीचे आया, बट क्या मार्केट ने ये वाला लो तोड़ा? नहीं। तो मैं ट्रेड से क्यों निकलूं? मैं नहीं निकला ट्रेड से। मार्केट ने फिर मुझे मौका दिया, मार्केट फिर ऊपर गया, फिर देखो वहीं पे ब्रेकआउट लेवल पे पहुंच गया फिर से। तो आप सिंपल सी बात है, आपने जब ये झेला है और यहाँ पे मार्केट आ गई तो आप निकलोगे क्यों? ये तो बताओ, मुझे जानना है, आप निकलोगे क्यों? आप नहीं निकलोगे, करेक्ट ना? क्योंकि आप इसी चीज़ को तो फॉलो कर रहे थे। मैं अगर यहाँ पे निकल जाता तो मेरे रूल्स ब्रेक हो जाते बेसिकली। तो मैं एक्चुअली अगर मैं ब्रेकआउट या ऊपर के लिए ट्रेड कर रहा हूँ और मार्केट उधर को ही बार बार जा रही है तो ब्रेकआउट होने के चांसेस बढ़ रहे हैं ना कि घट रहे हैं। वापस से ऊपर पहुंची, मैं वापस से टिका हुआ हूँ। अब एट द एंड क्या हुआ, मार्केट तेजी से नीचे आई, फिर दो कैंडल और फिर नीचे, एंड जब इस कैंडल पे ये टूट गया ये वाला एरिया यहाँ पे, तो फिर मेरे पास कोई चांस नहीं था, मुझे निकलना ही पड़ा। तो ये दो चालीस दो पचास के आसपास मुझे ट्रेड से कट लेने में ही भलाई थी। तो ये मैं यहाँ गया, ये देखो दो चालीस, करेक्ट दो चालीस पे मुझे ट्रेड से निकलना पड़ा, सिंपल। और ये मेरे ऑलमोस्ट लगभग तीन हज़ार का प्रॉफिट जो यहाँ पे ओपनिंग में चल रहा था शुरुआत में, वो यहाँ पे खा गया मेरे, ठीक है। तो आज का दिन कैसा था, आज का दिन कैसा था? हम्म, ये देखो टेलीग्राम पे मैंने क्या लिखा था, आज कोई खास ट्रेंडी मार्केट नहीं लग रही है। इसका मीनिंग क्या है? खास ट्रेंडी मार्केट नहीं लग रही है, इसका मीनिंग है कि आज मार्केट के साइडवेज होने के चांसेज हैं। तो अब मैंने इस लाइन का कैसे फायदा उठाया, अब ये जानो। यहाँ पे देखो मैंने एक्चुअली में जो प्रॉफिट कमाया है वो किससे कमाया है, किसी को जानना है? मैंने एक्चुअली में जो प्रॉफिट कमाया है वो किससे कमाया है? हम्म, मैंने यहाँ पे प्रॉफिट कमाया बेसिकली एक स्ट्रैंगल डाल के रखा मैंने, और स्ट्रैंगल डाल के रखने से क्या हुआ, मेरे को वो हमेशा बैलेंस बना के रखता रहा, मेरे को कभी उसने प्रॉब्लम नहीं की। तो यहाँ पे आप देखो, सबसे पहला ये मेरे कल का पी है जिसमें हमने ये प्रॉफिट किया, ठीक है। ये आज का पी है वन वन एट से जो हमने तिहत्तर में बुक किया, बिल्कुल लो से हाई पे। और यहाँ पे एक स्ट्रैंगल मैंने डाल के रखा था। स्ट्रैंगल का साइज देखो क्या है, थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड और थर्टी फोर एट हंड्रेड, ये स्ट्रैंगल था, thirty five six hundred and thirty four eight hundred. अब यही क्यों, ये भी तो जानो। थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड ये रहा और थर्टी फोर एट हंड्रेड, यही दोनों स्ट्रैंगल ही क्यों, ये दोनों ही स्ट्रैंगल क्यों चूज किए मैंने यहाँ पे? देखो अब मैंने इस वाले अकाउंट में क्या लिया, स्ट्रैंगल लिया। यहाँ पे मैंने क्या लिया था, यहाँ पे होगा ये रहा स्ट्रैडल, ये देखो आपको दिख रहा है, यहाँ पे मैंने लिया था स्ट्रैडल, बट मार्केट ने एक्चुअली स्ट्रैडल को इतना कुछ खास बेनिफिट नहीं दिया, इवन स्ट्रैंगल को भी नहीं दिया। मार्केट इतनी गल नहीं रही थी, मार्केट सिर्फ डायरेक्शनल वाले को फ़ायदा दे रही थी, उससे दूसरे वाले को नहीं, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने स्ट्रैंगल लिया, यहाँ पे स्ट्रैडल लिया। स्ट्रैडल का तो क्या ही लॉजिक बताऊँ, स्ट्रैडल तो साइडवेज के लिए बेसिकली यूज्ड, बट स्ट्रैंगल का लॉजिक बताता हूँ मैं। यहाँ पे आओ आप, क्या खोलेंगे हम, हम चलते हैं ऑप्स्ट्रा पे। ऑप्स्ट्रा पे गए हम टोटल ओपन इंटरेस्ट पे। अब ये देखो निफ्टी नहीं, निफ्टी तो बहुत क्लीन था आज, बैंक निफ्टी। अब देखो बैंक निफ्टी में आपको बताता हूँ, बैंक निफ्टी में बेसिकली ये देखो पैंतीस दो सौ तीन सौ, ये तो बहुत पास हो गया ना, और मार्केट ऊपर को ही जा रहा था। तो मैंने जहाँ पे highest addition of call writing थी आज थर्टी फाइव फाइव हंड्रेड, जहाँ पे सबसे ज़्यादा ऐड हुआ, उसको एक पॉइंट आगे या सौ पॉइंट ऊपर मुझे बेचना था बस, क्योंकि मैं सेफली चाहता था। तो जहाँ पे सब लोग थे उससे सौ पॉइंट ऊपर का मैंने कॉल बेचा, ओके, जहाँ पे कॉल राइटिंग ज़्यादा हो रही थी। और नीचे की तरफ आप देखोगे, नीचे की तरफ कहाँ गया ऊपर इंटरेस्ट, नीचे की तरफ थर्टी फाइव थाउजेंड पे बहुत अच्छी पुट राइटिंग थी, बहुत अच्छी पुट राइटिंग जब मार्केट ऊपर गया था। ये एट द एंड घट गए हैं बहुत सारे, तो थर्टी फाइव थाउजेंड पे थी, तो मैंने इसके भी दो पॉइंट नीचे ले लिया थर्टी फोर एट हंड्रेड यहाँ पे, जिससे मार्केट साइडवेज रहे तो मुझे फ़ायदा भी मिले और मुझे कोई तकलीफ ना हो। इस वजह से मैंने ये दोनों लेवल चूज किए, मतलब जहाँ पे ओ आई थी उससे थोड़ा ऊपर कॉल साइड में, और जहाँ पे ओ आई नीचे थी उससे थोड़ा नीचे। तो ये साफ साफ आज क्लियरली अगर ओपन इंटरेस्ट देख रहे होते तो साफ साफ दिख रहा था कि मार्केट आज थर्टी फाइव थाउजेंड और थर्टी फाइव थ्री हंड्रेड के अंदर ही घूमने फिरने वाली है। तो इसी वजह से मैंने स्मॉल अकाउंट में क्या ट्रेड ली, थर्टी फाइव टू हंड्रेड का स्ट्रेडल, और बिग अकाउंट में क्या ट्रेड ली मैंने, थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड का कॉल और थर्टी फोर एट हंड्रेड का पुट। ये दोनों ट्रेड्स मैंने ली। दोनों ट्रेड्स का लॉजिक क्या था, दोनों ट्रेड्स मैंने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट वन फोर्टी रुपीज़ के आसपास की ली थी। ये देखो वन फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, ये भी ऑलमोस्ट यही कुछ रुपीज़ था, वन थर्टी वन फिफ्टी। तो मतलब इनका प्राइस ना ऐसा वन फोर्टी वन फिफ्टी के आसपास था। वो स्ट्रैंगल मैंने चूज किया था और उसको मैंने सेल मारा था, ठीक है। उससे मुझे बैलेंस मिल रहा था और मैं साथ साथ मार्केट में ट्रेंड को फॉलो करता जा रहा था। तो बस अब ये चीज़ आप एक्सपीरियंस बोले या कुछ कि मुझे बेस्ट लोएस्ट पॉइंट देखने को मिल गया। अब आप चाहो कि सर आपको यहाँ पे बिल्कुल ये लो था कैसे पता चला, ऐसे सपने नहीं आते हैं कि कैसे पता चला। बाय द एक्सपीरियंस धीरे धीरे करके आपको प्रैक्टिस के थ्रू ये सब समझ आने लगेगा कि क्या चीज़ है, कैसे फॉलो हो रही है, क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस फॉलो हो सकते हैं, क्या नहीं हो सकते। जब आप इन पे इनमें हारोगे तभी जाके जीतने का महत्व है, ठीक है।
अगर कुछ भी नहीं होता, क्या ये यहाँ पे इसकी जगह यहाँ पे सपोर्ट नहीं ले पाता और नीचे चला जाता, तो क्या होता, मुझे यहाँ पे एक एसएल लग जाता और मार्केट नीचे आ जाती, और मार्केट यहाँ से नीचे आती तो मैं जो पुट बेचने का मेरा बार बार विचार बन रहा था वो मैं काट देता, वो मैं सोचना बंद कर देता, पुट ओनली बेचना। यहाँ मार्केट इसके बीच में फंस जाती तो मैं फिर पुट और कॉल दोनों बेचता, स्ट्रेडल बेचने लगता, कुछ तो करता एटलीस्ट, समझ रहे हो ना। यहाँ पे आपको ये चूज करना इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या करना है बेसिकली। तो देखो मैं हमेशा एक घंटे में चार्ट देखता हूँ, एक घंटे के चार्ट में क्या है ना, थोड़ा क्लियर चीज़ें मिलती हैं। एक घंटे के चार्ट में अभी मार्केट बेसिकली सही बताऊं ना बुलिश है ना बेयरिश है, समझ रहे हो, ना बुलिश ना बेयरिश। अगर मार्केट 35,350 के ऊपर गई, 35,350 के ऊपर, तो आई विल बिंदास सेल व्हाट पी। मैं पी सेल करने का मौका ढूंढूंगा, ऐसे अंधाधुंध नहीं सेल कर दूंगा, रिवर्सल पे बेचूंगा, ब्रेकआउट्स पे बेचूंगा, बट पी बेचूंगा। यहां से अगर मार्केट ऊपर गई, कब तक, सबसे पहला ये लेवल होगा 35,600 तक मैं यहाँ पे पी बेचूंगा जब भी मौका मिलेगा। मौका मतलब क्या, ब्रेकआउट या रिवर्सल, या फिर जहां पे भी रिटेस्ट कर जाए वो ब्रेकआउट के बाद, ठीक है। नीचे की तरफ टिल दिस एरिया, जब तक मार्केट इसके नीचे नहीं चली जाती तब तक मैं अलोन कॉल नहीं बेचूंगा। आप समझ गए ना, अलोन कॉल की दिक्कत नहीं है यहाँ पे। अगर इसके नीचे गया तो मैं अलोन कॉल बेचने के मौके ढूंढूंगा, मतलब ब्रेकडाउन ढूंढूंगा या फिर ज़्यादा सा बेरिश टाइप की ट्रेड्स बनाऊंगा। बट मार्केट अगर इसके बीच में फंसा रहा कल से, तो मेरा मेन पर्पज क्या होगा, I will play in strangles या फिर स्ट्रेडल्स, दैट्स इट। ओके, इसके अलावा कुछ नहीं। क्लियर है बात, क्लीन। तो अब मेरा ऐसा मतलब ऐसा मुझे लग रहा है, बाय द एक्सपीरियंस बोल रहा हूँ कि मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है मार्केट क्या करे, मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे स्ट्रेच मारने का ट्राई करे, थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा बुलिश वाला वो लग रहा है मोमेंटम। और उससे देखो मेरा ये है, मैंने यहाँ पे एक एवरेज वैल्यू ले रखी है वीकली की, मेरे एवरेज वैल्यू के ऊपर मार्केट चल रही है तो मेरे लिए तो मार्केट बुलिश है। कल मार्केट चाहे गैप डाउन हो जाए, सब बर्बाद कर दे, मुझे मतलब नहीं है, मैं अपना जो भी लॉस होगा जो भी वो ले लूँगा, बट मेरे हिसाब से अभी बुलिश है तो मैं उसी हिसाब से उसको कंट्रोल करने का और उसी हिसाब से प्ले करने का प्लान करूंगा। क्लीन, क्लियर है? ट्रेड समझ में आई? यहाँ पे मैंने स्ट्रैंगल क्यों लिया, क्योंकि मार्केट मुझे साइडवेज लग रही थी। साइडवेज क्यों लग रही थी ये भी जानना इंपॉर्टेंट है ना, साइडवेज क्यों लग रही थी। अब देखो ये सब बहुत जानना जरूरी है, मैं आपको बता रहा हूँ कि मैसेज का मतलब समझो। आज कोई खास ट्रेंडी मार्केट नहीं है। कितने बजे भेजा मैंने, 9:40। देखो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ मैंने क्यों लिखा होगा, ये बात मैंने आपको पहले भी समझाई है बिल्कुल। मैं ये सारे इंडिकेटर हटाओ, सब कुछ हटाओ। कितने बजे मैंने बोला, 9:40।
ये दिख रहा है आपको 940, मतलब मैंने इस एरिया में कहीं बोला। अब बताओ क्यों बोला होगा, मैंने दो दिन पहले एक चीज़ पढ़ाई थी आपको। मार्केट अगर यहाँ पे कहीं डाउन ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड था, और उसके बाद मार्केट ने अगर कोई ब्रेकआउट दिया है जैसे कि ये, ठीक है, और मार्केट ब्रेकआउट करके यहाँ गैप अप खुला है, खुल गया गैप अप, तो गैप अप खुलने का मेन पर्पज होता है कि भाई सस्टेन कर। तो अगर उसने गैप अप किया और मार्केट ने वो सस्टेन ही नहीं किया, ये देखो आप मार्केट ने क्या किया, मार्केट ऊपर गई, एक पहली कैंडल पाँच मिनट की सस्टेन हुई, फिर दूसरी और तीसरी कैंडल डाउन, फिर एक बार ट्राई किया मार्केट ने ऊपर जाने का बट नहीं, फिर बड़ी बड़ी रेड कैंडल्स। तो इसका मतलब मैं ये क्या मानूं कि ये जो गैप अप हुआ है वो सस्टेन हो ही नहीं पाया, करेक्ट। और ये सस्टेन नहीं हो पाया है तो मैं किसके लिए प्ले कर रहा था, अपसाइड, ठीक है, अपसाइड के लिए प्ले कर रहा था क्योंकि ब्रेकआउट हुआ था, बट अपसाइड सस्टेन नहीं हुई तो क्या मैं बेरिश हो जाऊंगा? नहीं, अपसाइड सस्टेन नहीं हुई तो मैं क्या हो जाऊंगा, साइडवेज टू बुलिश। जो पहले ओनली बुलिश का पार्ट था मेरा कि मैं बुलिश ऊपर ओनली पी सेल करूंगा, एट the end मुझे क्या करना पड़ा, मुझे स्ट्रेडल या फिर स्ट्रैंगल बेचना पड़ा। क्यों? क्योंकि मार्केट अपना अपसाइड सस्टेन नहीं कर पाई और नीचे आ गई। तो इस जगह पे आके मैंने आपको बोला कि मार्केट साइडवेज सा लग रहा है, और आप देखोगे यही आज का बेस प्राइस है। ये देखो यहाँ पे मैं एक लाइन खींचूंगा ना तो मार्केट देखो यहीं से शुरू होके यहीं पे खत्म हो गया है। मुझे तो नहीं पता था नौ चालीस पे कि मार्केट यहीं खत्म होगा, बट मुझे इतना पता था कि मार्केट के साइडवेज होने के चांसेस हाईएस्ट है, मतलब प्रोबेबिलिटी। और हम ट्रेडिंग कर रहे हैं और ट्रेडिंग का गेम क्या होता है, प्रोबेबिलिटी। तो ये सारी साइकोलॉजिकल लेवल की चीज़ें हैं जिन्हें आपको समझना इंपॉर्टेंट है, और Intraday में यही इंपॉर्टेंस समझ में आएगी आपको। क्लीन। आज भी मार्केट ने कोई वो बहुत बेरिश चीज़ें नहीं दिखाई हैं, बट मार्केट अगर इसके नीचे जाएगी थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे, थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे गए हम तो फिर से तकलीफ होगी मार्केट को ऊपर जाने में। तो एक तरीके से मान लो कि लक्ष्मण रेखा कौन है, लक्ष्मण रेखा है हमारी thirty five thousand. Thirty five thousand के ऊपर we will think of selling P जब जब मौका मिलेगा। थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे we will sell call and put both, and thirty four thousand के नीचे ओनली कॉल्स। अब इससे इजी अगर आप समझ रहे हो कि मैं आपको पढ़ा दूं तो अब कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, ओके। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको पसंद करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ठीक है। तो आज अपना जोड़ते हैं अपन क्या है, आज यहाँ पे हमने चौबीस हज़ार कमाए, यहाँ पे हमने कुछ खास नहीं कमाया, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट डे का प्रॉफिट इक्कीस हज़ार, दूसरे दिन का पाँच हज़ार, तीसरे दिन का चौबीस हज़ार, ठीक है।
तो अब यहाँ पे चौबीस हज़ार, अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे हम चौबीस हज़ार क्यों नहीं लिख सकते, ये बताओ। यहाँ पे चौबीस हज़ार हम इसलिए नहीं लिख सकते क्योंकि कल का जो हमारा प्रॉफिट था वो एम टी एम प्रॉफिट था, मतलब जो फिफ्टी वन हंड्रेड रुपीज़ थे उसमें मेरी ट्रेड तो रनिंग थी ना पहले से, तो जो ट्रेड रनिंग थी उसका प्रॉफिट क्या मैं ऐड कर सकता हूँ? नो, उसका प्रॉफिट मैं ऐड नहीं कर सकता। तो हमें कल का जो हमारा प्रॉफिट था वो हमें पूरा का पूरा क्या करना पड़ेगा, हमें पूरा का पूरा गायब करना पड़ेगा। सिर्फ सोलह सौ रुपये का हमारा प्रॉफिट बुक्ड था, ठीक है। तो जो पाँच हज़ार है उसमें से सोलह सौ हटा दोगे तो लगभग थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो इस चौबीस हज़ार में से हमें थर्टी सिक्स हंड्रेड हटाने पड़ेंगे, तो दैट इज लगभग इक्कीस पाँच सौ, है ना। तो अपना प्रॉफिट क्या हुआ, अपना प्रॉफिट हुआ इक्कीस पाँच सौ। हम ये वाला प्रॉफिट ऐड नहीं कर सकते, ये जो आ, कल का था, क्योंकि हमने एम टी एम में आ, वीडियो बना दिया, और अगर मैंने वीडियो बना दिया है और मैंने वीडियो में लिख दिया है कि प्रॉफिट वाज इक्यावन सौ, तो अब मैं आज के अपने ट्रेड के प्रॉफिट में वो जोड़ नहीं सकता, ओके, क्योंकि अगर मैंने वो जोड़ दिया तो फिर कोई मतलब नहीं है ना, वो तो हम सीधे प्रॉफिट में ही है। क्लीन, ओके। चलो, तो हमने तीन डे ट्रेडिंग की है, तीन दिन में हम लगभग सैंतालीस हज़ार के आसपास पहुंच गए हैं। पता नहीं भगवान की क्या कृपा चल रही है मेरे ऊपर, काफ़ी अच्छी वो चल रही है अभी, ठीक है। और जब तक ये अच्छी चलती रहे इसको फॉलो करते रहो। आज की ट्रेड्स बहुत कम है, ऑलमोस्ट ओनली फाइव, ठीक है। और इक्कीस पाँच सौ के आसपास का प्रॉफिट है और forty seven five hundred in total तीन दिन का हो चुका है, ठीक है। हम फाइनल किस में चल रहे हैं, forty seven five hundred thousand, forty seven thousand के प्रॉफिट पे हैं, ठीक है। और ये आप समझ गए होंगे मैंने चौबीस हज़ार की जगह इक्कीस हज़ार यहाँ पे क्यों लिखा है, क्योंकि हमने कल के वीडियो, अगर आपको समझ ना आ रहा हो तो आप यहाँ पे जाना और ये वीडियो देखना। तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना इक्यावन सौ रुपये प्रॉफिट, ये एक्चुअली एम टी एम प्रॉफिट था, मैंने इसको बुक नहीं किया था, क्लीन। तो कई लोगों ने कमेंट किया था कि सर आपने तो बुक ही नहीं किया, आपने एम टी एम प्रॉफिट को यहाँ पे प्रॉफिट दिखा दिया है, ठीक है। तो ये लो, आज जो मेरा प्रॉफिट हुआ है मैं इससे कैंसिल कर दिया है मैंने डायरेक्ट, ओके, ठीक है। तो मैंने आज के चौबीस पच्चीस हज़ार से मैंने ये पाँच हज़ार पहले ही माइनस कर दिए, पाँच हज़ार नहीं सोलह सौ तो बुकड थे, तो मैंने लगभग चार हज़ार रुपये यहाँ से माइनस कर दिए और ये रहा अपना फाइनल। क्लीन, क्लियर है। चलो, तो आज का मैंने समझा दिया आपको। कल का प्लान क्या है, कल का प्लान साफ साफ है, ये लिखा है यहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर जब तक वो है मैं तब तक पी सेल करने के लिए भागूंगा, बाकी कल मार्केट के ओपन होने के ऊपर डिपेंड करता है। थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे मार्केट गई तो we will sell call and put both, straddle strangle जो भी मर्जी होगा वो चूज कर लेंगे, but chances are very high कि मार्केट थर्टी फाइव थाउजेंड को इतनी आसानी से नीचे ब्रेक करने के लायक अभी है नहीं, ठीक है। और ईयर एंड एक्सपायरी चल रही है बिल्कुल दिसंबर वाली, तो बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट जितने भी होंगे रोल ओवर होंगे, बहुत कुछ होगा, ठीक है। तो उन सब में वॉल्टिलिटी इंक्रीज होती रहती है, तो कभी-कभी होगा पैंतीस हज़ार के नीचे टिप मारेगा ऊपर जाएगा, तो थोड़ा संभल के Intraday trading करना, वरना ये जो सैंतालीस यहाँ दिख रहा है ये यहाँ पे वापस से कॉस्ट टू कॉस्ट आ जाएंगे जीरो, ठीक है। तो आखिरी के जो एक दो दिन होंगे कल का और परसों का, इसमें संभल के ट्रेड करनी पड़ेगी अपने को, तभी हम बचने वाले हैं। क्लीन, अपन कमा के मार्केट को नहीं देना है। चलो बाय बाय। अगर वीडियो लाइक करो अगर पसंद आया हो, ठीक है, टाटा।